अपना मन नियंत्रित करना। शांति और सफलता की ओर हम सभी अपने मन के कैदी होते हैं। यह विचारों, भावनाओं और आवेगों का एक चंचल समुद्र है, जो हमें कभी ऊपर उठाता है तो कभी नीचे गिरा देता है। मन को नियंत्रित करना एक कठिन लेकिन फायदेमंद कौशल है। यह हमें शांति, स्पष्टता और सफलता प्राप्त करने में मदद करता है। आइए देखें हम अपने मन को कैसे नियंत्रित करना सीख सकते हैं। एक, आत्म-जागरूकता। पहला कदम यह स्वीकार करना है कि आप अपने विचारों और भावनाओं के दास नहीं हैं। आप उन्हें देख सकते हैं, उनका विश्लेषण कर सकते हैं और उनके प्रभाव को कम कर सकते हैं। आत्म-जागरूकता विकसित करने के लिए ध्यान। नियमित रूप से ध्यान का अभ्यास करें। यह आपको अपने विचारों को धीमा करने और वर्तमान क्षण में उपस्थित रहने में मदद करता है। आत्मनिरीक्षण। अपने विचारों और भावनाओं को बिना किसी निर्णय के देखें। ध्यान दें कि वे कब और क्यों उत्पन्न होते हैं और वे आपको कैसे प्रभावित करते हैं। दो, सकारात्मक सोच। हमारे विचार हमारी भावनाओं और कार्यों को आकार देते हैं। नकारात्मक विचारों का चक्र अनावश्यक तनाव और चिंता पैदा कर सकता है। सकारात्मक सोच का अभ्यास करें। आभार व्यक्त करना। हर दिन उन चीजों के लिए आभारी रहें जो आपके पास हैं। अपने लक्ष्यों पर ध्यान दें। अपने लक्ष्यों को स्पष्ट रूप से परिभाषित करें और सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ उनका पीछा करें। अपने आप को सकारात्मक पुष्टि दें। मैं सक्षम हूं या मैं खुश हूं जैसे सकारात्मक वाक्य खुद से दोहराएं। तीन, विचारों का प्रबंधन। हमारे दिमाग भटकने के लिए प्रवृत्त होते हैं। जब आप किसी कार्य पर ध्यान केंद्रित करने की कोशिश कर रहे होते हैं तो अचानक ही अनावश्यक विचार आने लगते हैं। इन विचारों को प्रबंधित करना सीखें। विभ्रम को पहचानें। जब आप अनावश्यक विचारों में खो जाते हैं तो इसे जल्द से जल्द पहचानें। अपना ध्यान वापस लाएं। धीरे से अपना ध्यान वापस उस कार्य पर लाएं जिसे आप कर रहे हैं। गहरी सांस लेने से भी फोकस बढ़ाने में मदद मिलती है। चिंता का समाधान खोजें। यदि कोई चिंता आपको परेशान कर रही है तो उसका समाधान खोजने का प्रयास करें। समस्या पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय समाधान पर ध्यान दें। चार, भावनाओं को संभालना। अपनी भावनाओं को दबाना हानिकारक है, लेकिन उन्हें अपने ऊपर हावी होने देना भी ठीक नहीं है। अपनी भावनाओं को स्वस्थ तरीके से संभालना सीखें। अपनी भावनाओं को पहचानें। अपनी भावनाओं को समझने की कोशिश करें। वे आपको क्या संदेश दे रही हैं? अपनी भावनाओं को स्वीकार करें। यह कहना ठीक है कि आप गुस्से में हैं, दुखी हैं या डरे हुए हैं। अपनी भावनाओं को दबाने की कोशिश न करें।